हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी के स्नैक्स। दिवाली आ चुकी है और इस दिवाली में हम कुछ नमकीन और कुछ मीठा बना लेते हैं। तो इस दिवाली पर मैंने नमकीन बनाया है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लेते हैं एक कप सूजी। सूजी को हमें मोटा नहीं लेना है। सूजी अगर मोटा है तो उसको हमें ग्राइंड कर लेना अच्छी तरह से, थोड़ी सी सूजी महीन हो जाएगी। अब यहाँ पर लेते हैं एक बड़ा सा बाउल, इसमें हम डालेंगे सूजी और यहाँ पर लेते हैं आधी छोटी चम्मच अजवाइन, आधे छोटी चम्मच खड़ा जीरा और इसके बाद हम डालते हैं आधी छोटी चम्मच नमक स्वाद के अनुसार। दिवाली के मौके पर इस तरह से नमकीन बनाइए और ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनते हैं नमकीन। इसे बनाना भी बहुत इजी है। हमने बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बताया है। इसके बाद हम इसमें डालते हैं दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। ज़्यादा हमें तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ दो बड़े चम्मच डालना है इसमें तेल। और इसे अच्छी तरह से हाथों से हमें मिला देना है। सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, सभी चीज़ें अच्छी से मिल गई है। अब इसको हम लोग थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छी तरह से हमें गूँथना है। तो इस तरह से हमें अच्छी तरह से इसे गूँथना है, देख ही सकते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर क्या करते हैं कि इसको हमें ढक के रख देना है पाँच मिनट के लिए सूजी को। सूजी जो है हमारी अच्छी तरह से फूल जाएगी। तो अब इस ढक्कन को हटाते हैं और देखिए ये जो सूजी है अच्छी तरह से एकदम फूल गई है और बहुत ही बढ़िया से इसका टेक्सचर आप देख ही सकते हैं। तो फिर से इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से हमें गूँथेंगे आटे की तरह। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है और बहुत ही कम समय में बहुत ही इजी तरीके से ये बन जाने वाला रेसिपी है। तो देखिए दोस्तों, जिस तरह हम आटे गूँथ रहे हैं इसी तरह से आपको आटे को अच्छी तरह से तैयार करना है गूँथ कर। अब बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार करना है हमें। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने जो सूजी का डो है बहुत ही अच्छी तरह से एकदम सॉफ्ट तैयार कर लिया है। अब ये जो डो है अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अब चलिए इसको हम लोग रोटी के शेप देते हैं। तो इस तरह से हमें सूजी को अच्छी तरह से पेड़ा जिस तरह बना लेना है और इसको हमें रोटी की तरह बेलना है। तो यहाँ पर हमने सूखा आटा ऊपर से छिड़क कर अच्छी तरह से हमें इसको रोटी की तरह बेल लेना है। जिस तरह से घर में हमने नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह से हमें रोटी बना लेना है। बहुत ही बढ़िया से रोटी को बेल लेते हैं।
तो मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरह से रोटी को बेल लिया है। अब चलिए इसे हम साइड, दोनों साइड कट कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर अच्छी तरह से कट करके इसको निकाल लिया है आटे को। अब इस तरह से हमें रोटी को कट करना है। हमें स्क्वायर शेप देना है। इस तरह से हमें स्क्वायर शेप में कट कर लेना है। बहुत ही कम समय में ये स्नैक्स बन के भी रेडी हो जाता है और बच्चों को काफ़ी पसंद होता है। अब बनाना भी बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं दोस्तों, मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरह से सबको कट कर लिया है। अब इसको चलिए फॉक स्पून से हमें डिज़ाइन का शेप देना है। मैंने यहाँ पर एक फॉक स्पून लिया है। अब इसका जो पीछे वाला भाग है, आप देख सकते हैं, मैंने एक रोटी का टुकड़ा लिया है और इसको हमने अच्छी तरह से प्रेस करना है। इसे अच्छी तरह से देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरह से डिज़ाइन आ गया है। अब इसको अच्छी तरह से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। इसी तरह से हमें सूजी का स्नैक्स बना लेना है। तो इस तरह से देखिए, एक और हम दिखा देते हैं आपको डिज़ाइन बनाकर। इसी तरह से बना लेना है। बहुत ही बढ़िया से प्रेस कीजिएगा दोस्तों। इस तरह करने से जो है इसका डिज़ाइन बहुत ही अच्छा से बनता है और इसको हल्के हल्के हाथों से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो सारे स्नैक्स बनकर अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अब चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल भी बहुत अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब यहाँ पर लो फ्लेम रख देते हैं और इसे अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। ध्यान रहे हमें आहिस्ता आहिस्ता इसे हमें अच्छी तरह से डालना है। हमें गर्म तेल में नहीं डालना है, हल्का सा मीडियम फ्लेम पर ही इसे तेल रख कर अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। इसमें मैंने सारे स्नैक्स को अच्छी तरह से डाल दिया है तेल में और इसे अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है और इसे गोल्डन होने तक हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है। इसे अच्छी तरह से उलट पलट करके हमें गोल्डन कलर होने तक हमें फ्राई कर लेना है और देख ही सकते हैं इसका कलर भी बहुत ही अच्छी तरह से चेंज हो गया है। तो इस तरह से हमें सारे स्नैक्स को फ्राई कर लिया है। अब चलिए इसे हम सर्व कर करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर फाइनली हमारा स्नैक्स बनकर रेडी हो गया है। इस दिवाली के मौके पर आप ज़रूर इस तरह से स्नैक्स बनाइए, बहुत ही बढ़िया बनेगा। I hope कि वीडियो हमारी अच्छी लगी। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के।